आज हम लोग mango cake बनाते हैं। चलिए अब उसका शुरुआत करते हैं। एक आम का पल्प निकाल करके मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है और एक कप चीनी मैंने लिया है। मेजरमेंट आप जब भी करें, सब एक ही कप से करें। वन फोर्थ कप दही लिया है, एक चम्मच baking powder, आधा चम्मच baking soda और वन फोर्थ टीस्पून मैंने vanilla essence लिया है, वन पिंच सोल्ट लिया है। अब इस एक चम्मच vinegar. अब इसको हम लोग अच्छी तरह से चला लेंगे। देखिए, तीन चार मिनट इसको हमने चला लिया है। अब इसको एक बड़े बॉल में डाल लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके इसमें maida ऐड करते जाएँगे। मैंने maida डेढ़ कप रखा है उसमें, जितना लगेगा उतना डालते जाएँगे। इसका थिकनेस थोड़ा मोटा ही रखना है। देखिए, इस तरह से चलाते जाएँगे और डालते जाएँगे। इसमें हम लोग पाँच चम्मच देसी घी डालेंगे। इसमें देसी घी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। एक कप maida से थोड़ा सा ज़्यादा लगा है इसमें। अब इसे भी अच्छे से हम लोग चला देंगे। इसका घोल अगर पतला रहेगा तो ये अच्छे से फूलेगा नहीं। देखिए देखिए। अब चलिए, अब हम लोग कुकर को प्रीहीट कर लेते हैं। प्रीहीट करने में पाँच से छः मिनट लग जाता है। बहुत तेज़ आँच में प्रीहीट ना करें। अब इसमें देसी घी डाल करके चारों तरफ़ लगा लेंगे और सूखा maida डाल करके इसको चारों तरफ़ से हम लोग इस तरह से मिला लेंगे और जो बचेगा उसको निकाल देंगे। अब सारा को हम लोग इसमें डाल करके एक दो बार टैप कर लेंगे और फिर इसे हम लोग कुकर में डाल देंगे। कुकर मेरा प्रीहीट हो चुका है। अब इसको हम लोग 45 मिनट के लिए इसी तरह से ढक कर के रखेंगे। बहुत तेज ना बहुत तेज़ आंच रहना चाहिए, ना बहुत स्लो, मीडियम आंच रखें इसका। अब इधर हम लोग दूसरे चीज़ का तैयारी कर लेते हैं। एक आम का पल्प, चार चम्मच चीनी को डाल करके मिक्सी में मैंने चला लिया है। अब इसको अच्छे से हम लोग मिला मिला के चलाएँगे ताकि इसका सारा कच्चापन चला जाए और ये थोड़ा जेली की तरह हो जाए केक के ऊपर लगाने के लिए। इधर cornflour मैंने लिया है एक चम्मच, पानी में मैंने घोल लिया है और उसे डाल करके इसको अच्छे से चलाएँ और जल्दी जल्दी चलाएँ ताकि बैठे नहीं। ये अच्छे से जेली इसका तैयार हो जाएगा ताकि हम लोग केक के ऊपर इसे लगा सकें। केक में आज हम लोग रोज़ का फूल बनाएँगे मैंगो से ही। अगर आप मीठा कम खाती हैं तो आप उस तरह से भी जेली को बना सकते हैं बिना चीनी का भी। देखिए मेरा केक पूरे अच्छी तरह से तैयार हो गया है और दोनों को थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसको आपको एक प्लेट में करके दिखाते हैं। देखते हैं तुरंत केक निकल जाता है अगर आप उस तरह से केक डालती हैं तो। देखिए कितना अच्छा फूल के हो गया है, अभी बहुत ही गर्म है। तीन आम को छील के रखे हैं, अब उसको स्लाइस हम काट लेंगे ताकि रोज़ का फ्लावर हम लोग बना सकें केक के ऊपर। और केक इधर मेरा थोड़ा ठंडा भी हो गया है और जेली भी ठंडा थोड़ा हो गया है। इस तरह से स्लाइस इसका लंबा लंबा और एक आकार का काटें तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। ऐसे थोड़ा ऊपर नीचे भी चलेगा, कोई बात नहीं है, बहुत इजी है ये। अब इसके ऊपर जेली को लगा देंगे। देखिए mango pulp इस तरह से फैला करके हम लोग चारों तरफ अच्छे से लगाएंगे। mango cake बच्चा को खाने में बहुत अच्छा लगता है और देखने में सुंदर हो तो उन लोग को और भी मन खुश हो जाता है। अब हम लोग इसको डेकोरेट करेंगे। देखिए इस तरह से थोड़ा सा इसको ऐसे घुमा के डालिए, थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर करके, और जिस तरह आगे बढ़ते जाएगा इसका फोल्ड कम होते जाएगा। देखिए एकदम इस तरह से थोड़ा सा घुमा करके एकदम रोज़ की तरह बनेगा। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना।
बहुत ही सुंदर लग रहा है ये। और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है mango cake. अब इस तरह से हम लोग पूरा कर लेंगे फ्लावर को। आप घर में बनाइए, सब कहेगा कि मार्केट से लाए हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब इसमें क्रंची सिल्वर बॉल थोड़ा सा डाल देंगे ताकि देखने में और भी सुंदर लगे। देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना। अब इसको हम लोग कट करके आपको दिखाते हैं। देखिए बहुत ही सॉफ्ट बना है ये। देखिए इसको ऐसे खाइए, बहुत ही अभी भी थोड़ा गर्म है ये, ठंडा करके खाइए और भी टेस्टी लगेगा ये। खाइए और खिलाइए।